मैं भारत के 130 करोड से ज़्यादा लोगों की तरफ से प्रतेक सदस्य देश को बहुत बहुत बधाई देता हूँ भारत को इस बात का बहुत गर्व है कि वो सयुक्तर रास के संस्थापक देशों में से एक है आज के इस अइतिहास्टिक अउसर पर मैं आप सभी के सामने भारत के 130 करोड लोगों की भावना है इस वैश्विक मंच पर साजा करने आया अध्यक्ष महोदय उन्निस सो पैतालिस की दुनिया निश्चित तोर पर आज से बहुत अलग थी पूरा वैश्विक माहोर साधन संसाधन समस्याएं समाधान सब कुछ भिन्द थे ऐसे में विश्व कल्याण की भावना के साथ जिस संस्था का गठन हुआ जिस स्वरूप में गठन हुआ वो भी उस समय के हिसाब से ही था आज हम एक बिलकुल अलग दौर में हैं इकीसवी सदी में हमारे वरतमान की हमारे भविश्य की आवशक्ताएं और चनोतियां अब कुछ और है इसलिए आज पूरे विश्व समुदाय के सामने एक बहुत बड़ा सवाल है कि जिस संस्था का गठन तब की परिश्यतियों में हुआ था उसका स्वरूप क्या आज भी प्रासंगीक है सदी बदल जाए और हम न बडले तो बडलाव लाने की ताकत भी कमजोर हो जाती है अगर हम बीते पचतर वर्सों में संयुक्तराश की उपलब्दियों का मुल्यांगडन करे तो अनेक उपलब्दिया दिखाई देती है लेकिन इसके साथ ही अनेक ऐसे उधारण भी है जो संयुक्तराश के सामने गंबीर आत्ममन्थन की आवशक्ता खड़ी करते हैं ये बात सही है कि कहने को तो तीसरा विश्विद नहीं हुआ लेकिन इस बात को नकार नहीं सकते कि अनेकों युद्ध हुए अनेकों ग्रह युद्ध भी हुए कितने ही आतं की हमलों ने पूरी दुनिया को थर्रा कर रख दिया खुन की नदिया बहती रही इन युद्धों में इन हमलों में जो मारे गए वो हमारी आपकी तरह इंसान ही थे वो लाखों मासूम बच्चे जिने दुनिया पर चा जाना था वो दुनिया छोड़ कर चले गए कितने ही लोगों को अपने जीवन भर की पूंजी गवानी पड़ी अपने सपनों का घर छोड़ना पड़ा उस समय और आज भी सयुप्तर राज के क्या परियाप्त थे पिछले आठ नव महने से पुरा विश्व कोरोना वैश्वीक महामारी से संगर्स कर रहा है इस वैश्वीक महामारी से निपटने के प्रयासों में संयुक्तर राष्ट कहां है एक प्रभाव साली रिस्पोंस कहां है अध्यक्ष्महवदय राष्ट की प्रतिक्रियाओं में बढ़लाओ व्यवस्थाओं में बढ़लाओ आज समय की माँग है संयुक्तर राष्ट का भारत में जो सम्मान है भारत के 130 करोड से जादा लोगों का इस वैश्वीक संस्ता पर जो अटूट विश्वास है वो आपको बहुत कम देशों में मिलेगा लेकिन ये भी उतनी ही बड़ी सच्चाई है कि भारत के लोग संयुक्तर राष्ट के रिफॉर्म को लेकर जो प्रोसेश चल रहा है उसके पूरा होने का बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं आज भारत के लोग किन्तित है कि क्या ये प्रोसेश कभी एक लॉजिकल एंट तक पहुँच पाएगा आखिर कब तक भारत को संयुक्तर राष्ट के डिसिजन मेकिंग स्ट्रक्चर से अलग रखा जाएगा एक ऐसा देश जो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है एक ऐसा देश जहां विश्वकी अठारा प्रतिसत से जादा जनसंख्या रहती है एक ऐसा देश जहां सेंक्डो भाषाये हैं सेंक्डो बोलिया हैं अनेको पंथ हैं अनेको विचारदारा हैं जिस देश ने सेंक्डो वर्षों तक वैश्वीक अर्थेववस्ता का नेत्रुत्व करने और सेंक्डो वर्षों की गुलामी दोनों को जिया है अध्यक्ष्य महोदाए जब हम मजबूत थे तो दुनिया को कभी सताया नहीं जब हम मजबूर थे तो दुनिया पर कभी बोज नहीं बने अध्यक्ष्य महोदाए जिस देश में हो रहे परिवर्टनों का प्रभाव दुनिया के बहुत बड़े हिस्से पर पड़ता है उस देश को आखिर कब तक इंतजार करना पड़ेगा अध्यक्ष महोदाए संयुक्तराष्ट जिन आदर्शों के साथ स्थापिद हुआ था और भारत की मूल दार्शनिक सोच बहुत मिलती जुलती है अलग नहीं है संयुक्तराष्ट के इसी हौल में ये शब्द अने को बार गुंजा है वसुधैव कुटुम कम हम पूरे विश्व को एक परिवार मानते हैं ये हमारी संस्कृती संस्कार और सोच का हिस्सा है संयुक्तराष्ट में भी भारत ने हमेशा विश्व कल्यान को ही प्रात्विक्ता दी है भारत वो देश हैं जिसने शान्ति की स्थापना के लिए लगभग पचांस पीस किपिंग मिशन्स में अपने जांबाज सैनिक भेजे भारत वो देश हैं जिसने शान्ति की स्थापना में सबसे जान्दा अपने वीर सैनिकों को खोया है आज प्रतेग भारतवासी संयुक्तर राष्ट में अपने योगदान को देखते हुई है संयुक्तर राष्ट में अपनी व्यापक भूमी का भी देख रहा है अध्यक्ष महोदय दो अक्तूबर को इंटरनेशनल डे ओफ नन वाइलन्स और 21 जून को इंटरनेशनल डे ओफ योगा इनकी पहल भारत ने ही की थी Coalition for Disaster Resilience Infrastructure और International Solar Alliance ये भारत के ही प्रयास है भारत ने हमेशा पूरी मानव जाती के हित के बारे में सोचा है न की अपने निहित स्वारतों के बारे में भारत की नीतिया हमेशा से इसी दर्शन से प्रेवित रही है भारत की neighborhood first policy से लेकर act east policy तक security and growth for all in the region इसकी सोच या फिर इंडो Pacific शेत्र के प्रत्की हमारे विचार सभी में इस दर्शन की जलग दिखाई देती है भारत की partnership का मारदर्शन भी यही सिद्धान तय करता है भारत जब किसी से दोस्ती का हाथ बढ़ाता है तो वो किसी तीसरे के खिलाब नहीं होती भारत जब विकास की साजेदारी मजबूत करता है तो उसके पीछे किसी साथी देश को मजबूर करने की सोच नहीं होती हम अपनी विकास यात्रा से मिले अनुभव साजा करने में कभी पीछे नहीं रहते अध्यक्ष महोदाए पैंडेमिक के इस मुश्किल समय में भी भारत की फार्मा इंडिस्ट्री ने एक सो पचास से अधिक देशों को जरूरी दवाईयां भेजी हैं विश्व के सबसे बड़े वेक्सिन उत्पादक देश के तौर पर आज मैं वैश्वीक समुदाय को एक और आश्वासन देना चाहता हूँ भारत की वैक्षिन प्रोड़क्षन और वैक्षिन डिलिवरी क्षमता पूरी मानवता को इस संकर से बहार निकालने के लिए काम आएगी हम भारत में और अपने पडोस में फेज थ्री क्लिनिकल ट्राइल्स की तरफ बढ़ रहे हैं वैक्षिन की डिलिवरी के लिए कोल्ड चेइन और स्टोरेज जैसिक शमता बढ़ाने में भी भारत सभी की मदद करेगा अध्यक्ष महोदाय अगले वर्ष जन्वरी से भारत सुरक्षा परिशत के अस्थाई सदस्य के तौर पर भी अपना दाईत्व निभाएगा दुनिया के अनेक देशों ने भारत पर जो विश्वास जताया है मैं उसके लिए सभी साथी देशों का आभार प्रगड करता हूँ विश्व के सबसे बड़े लोगतंत्र होने की प्रतिष्ठा और इसके अनुभव को हम विश्व हित के लिए उप्योग करेंगे हमारा मार्ग जन कल्यान से जग कल्यान का है भारत की आवाज हमेशा शांती, सुरक्षा और सम्रुद्दे के लिए उठेगी भारत की आवाज मानवता, मानवजाती और मानविय मुल्यों के दुश्वन आतंगबाद, अवेईद हत्यारों की तसकरी, ड्रग्स, मनी लॉंडरिंग के खिलाब उठेगी भारत की सांस्कृतिक दरोहर, संस्कार, हजारों वर्षों के अनुभव हमेशा विकास सिल्देशों को ताकत देंगे भारत के अनुभव, भारत की उतार चड़ाव से भरी विकास यात्रा विश्व कल्यार के मार्ग को मजबूत करेगी अध्यक्ष महोदाय, बीते कुछ वर्षों में, रिफार्म, पर्फार्म, ट्रांस्फार्म इस मंत्र के साथ, भारत ने करोडों भारतियों के जीवन में बड़े बड़लाव लाने का काम किया है यानुभाव, विश्व के बहुत से देशों के लिए उतने ही उप्योगी है, जितने हमारे लिए सिर्फ चार-पांच साल में, चार सो मिलियन से जादा लोगों को बैंकिंग सिस्टिम से जोड़ना आसान नहीं था लेकिन भारत ने ये करके दिखाया सिर्फ चार-पांच साल में, छेसो मिलियन लोगों को ओपन ड़ेफिकेशन से मुक्त करना आसान नहीं था लेकिन भारत ने ये करके दिखाया सिर्फ दो-तीन साल में पांच सो मिलियन से जादा लोगों को मुक्त इलाज की सुविदा से जोड़ना आसान नहीं था लेकिन भारत ने ये करके दिखाया आज भारत डिजिटल टांजेक्शन के मामले में दुनिया के अग्रणी देशों में है आज भारत अपने करोडो नागरिकों को डिजिटल एक्सेस देकर एमपावर्मेंट और ट्रांस्परंसी सुनिश्चीत कर रहा है आज भारत वर्ष दोहजार पचीज तक अपने प्रत्येक नागरिक को टीबी से मुक्त करने के लिए बहुत बड़ा अभियान चला रहा है आज भारत अपने गाउं के एक सो पचास मिलियन गरों में पाइप से पीने का पानी पहुचाने का अभियान चला रहा है कुछ दिन पहले ही भारत ने अपने छे लाग गाउं को ब्रॉड बैंड अप्टिकल फाइबर से कनेक करने की बहुत बड़ी योजना की शुरुवात की है अध्यक्ष महोदय पैंडेमिक के बाद बनी परिस्तित्यों के बाद हम आत्मन निर्भर भारत के विजन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं आत्मन निर्भर भारत अभियान ग्लोबल एकनोमिक के लिए भी एक फोर्स मल्टिप्लाइर होगा बारत में आजे सुनिशित किया जा रहा है कि सभी योजनाओं का लाप बिना किसी भेदभाव प्रत्यक नागरिक तक पहुँचे विमन एंटरप्राइज और लिडर्शिप को प्रमोट करने के लिए भारत में बड़े स्तर पर प्रयास चल रहे हैं आज दुनिया की सबसे बड़ी माइक्रो फाइनसिंग स्कीम्स का सबसे जादा लाब भारत की महिलाएं ही उठा रही हैं भारत दुनिया के उन देशों में से एक है जहां महिलाओं को 26 weeks की paid maternity leave दी जा रही है भारत में ट्रांस जेंडर्स के अधिकारों को सुरक्षा देने के लिए भी कानूनी सुधार दिये गए हैं अध्यक्ष महोदाय भारत विश्व से सिखते हुए विश्व को अपने अनुभव बाणते हुए आगे बढ़ना चाहता है मुझे विश्वास है कि अपने 75 वे वर्ष में संयुक्त राष्ट और सदस्य सभी देश इस महान संस्ता की प्रासंगित्ता बनाए रखने के लिए और प्रतिबद्ध होकर काम करेंगे संयुक्त राष्ट में संतुलन और संयुक्त राष्ट का ससक्ति करण विश्व कल्यार के लिए उतना ही अनिवारिया है आईए संयुक्त राष्ट के पच्चतरवे वर्ष पर हम सम मिलकर अपने आपको विश्व कल्यार के लिए एक बार फिर समर्पीत करने का प्रह्म ले धन्यवाद अमार्क ये लगभग बाइस मिनट का प्रधान में तरह